Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.1 से क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। The floor of a rectangular hall has a perimeter 250 metre. किसी रेक्टेंगुलर हॉल की जो फ्लोर है उसका जो पेरीमीटर है, यानी कि चारों जो उसकी नीचे की जो साइड्स हैं उनका जो सम है वो दिया हुआ है यहाँ पर आपको 250 metre. If the cost of painting the four walls at the rate of rupees 10 per metre square is rupees 15,000, अगर इस हॉल की चार दीवारों को रंग करने में 15,000 रुपीज लगे हैं तो find the height of the hall. तो इस हॉल की जो हाइट है ये आपको बतानी है। हिंट दे रखा है यहाँ पे, area of the four walls is equal to lateral surface area. जो फोर वॉल्स हैं, फोर वॉल्स का एरिया यानी कि साइड साइड का एरिया, तो वो लेटरल सरफेस एरिया ही होता है। तो क्वेश्चन की शुरुआत हम गिवन से ही करेंगे। हमें दे रखा है कि जो पेरीमीटर है ना वो 250 मीटर है। तो यहां से सॉल्यूशन है पेरीमीटर ऑफ फ्लोर। फ्लोर का पेरीमीटर दिया हुआ है 250 मीटर। देखिए फ्लोर कैसी होती है, फ्लोर रेक्टेंगुलर ही तो होती है और ये हॉल भी रेक्टेंगुलर ही है। तो इसका जो पेरीमीटर होता है इसमें दो लेंथ होती है और दो ब्रेड्थ होती हैं। तो लेंथ प्लस ब्रेड्थ और इसका ट्वाइस, ये वाला फॉर्मूला लगाने से हमें पेरीमीटर मिल जाता है, क्योंकि दो तो लेंथ होती है, दो ब्रेड्थ होती है। हम लेंथ और ब्रेड्थ को एक बार ब्रैकेट में जोड़ के टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो बेसिकली हमें ये दे रखा है कि टू और length plus breadth is equal to 250 metre ये दिया हुआ है। अब हम आते हैं कॉस्ट ऑफ पेंटिंग। जो कॉस्ट ऑफ पेंटिंग दे रखी है ना चार दीवारों की, ये 15,000 रुपीज दे रखी है। अब किसी चीज़ की भी जो कॉस्ट होती है, जब भी किसी एरिया के ऊपर हमारा कोई कॉस्ट निकलता है तो कॉस्ट होती है एरिया इंटू रेट, यानी जो एरिया इंटू रेट होता है वही कॉस्ट बनती है। यहाँ पे एरिया हमें पता नहीं है, एरिया हमें निकालना पड़ेगा, तो एरिया एज it is रहेगा और रेट हमें पता है कि किस रेट से यहाँ पर जो वाइट वॉश हो रखी है, जो पेंट वगैरह हो रखा है, वो है रुपीज टेन पर मीटर स्क्वायर, और ये जो है ये कॉस्ट बनती है रुपीज फिफ्टीन थाउजेंड। अब सिंपल इक्वेशन बन रही है यहाँ पे, एरिया मुझे निकालना है तो ये जो चीज़ है rupees ten per metre square ये दूसरी तरफ जाकर डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ से एरिया निकल आएगा, तो एरिया हो जाएगा रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड अपनी जगह पर रहेगा और ये जो मल्टीप्लाई में है ये इधर आके डिवाइड में आ जाएगा rupees ten per metre square. Rupees से रुपीज़ कट गया, यहाँ एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया और ये वैल्यू आ गई है फिफ्टीन हंड्रेड और मीटर स्क्वायर इसके साथ लगेगा क्योंकि ये एरिया है। अब ये जो एरिया है ये एरिया ऑफ फोर वॉल्स है, जो चार दीवारें हैं ना उनका एरिया है, और फोर वॉल्स का एरिया यानी कि lateral surface area of cuboid.
फोर वॉल्स का एरिया होता है two height length plus breadth, ये इसके बराबर है। तो यहाँ एरिया के नीचे मैं यही लिख दूंगा two height length plus breadth is equal to दे रखा है 1500 मीटर स्क्वायर। ये मेरा आ गया है एरिया। अब ऊपर जरा ध्यान दें, ऊपर देख रहे हैं आप पेरीमीटर ऑफ फ्लोर 250 मीटर है और पेरीमीटर होता है 2 ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेड्थ। और अब यहां पर देखें, इन्हें कंपेयर करें आप, यहां पे आपको 2 ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेड्थ दिखाई दे रहा है और हाइट अलग से दिखाई दे रही है। तो क्या करूंगा मैं, ये जो चीज है इसकी वैल्यू 250 है, यहां पे मैं 2 लेंथ प्लस ब्रेड्थ की जगह पे 250 डायरेक्ट लिख लूंगा। तो 2 और लेंथ प्लस ब्रेड्थ इसकी जगह पे मैंने 250 लिख लिया और ये हाइट अलग से है इसके अंदर जो मल्टीप्लाई में है, और ये सारा मेरा बराबर है 1500 के। बस अब सिंपल सी इक्वेशन आपको दिख रही होगी, इक्वेशन को सॉल्व करते ही आपका एच आ जाएगा। तो एच मेरा बन जाएगा 1500 और एच के पास 250 मल्टीप्लाई में, तो यहां पे आके ये डिवाइड में हो जाएगा। 0 से 0 कट गया, 150 को 25 से जब डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू 6 आएगी। तो 6 मीटर में चल रहा है सारा क्वेश्चन, तो 6 मीटर। तो therefore height of hall is equal to 6 metre, यही आपका आंसर है। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।